हेलो फ्रेंड्स, आप सब कैसे हो? अभी जो है मैं ऊपर का रूम पे जा रही हूँ क्लीन करने के लिए। ऊपर का रूम पे जो है काफ़ी सारा सामान ऐसे भरा पड़ा हुआ है और पूरा गंदी तरीके से फैला है। तो फ्रेंड्स, ये जो सारा सामान दिख रहा है ना आप लोगों को तो ये सामान को जो अच्छे से सेटिंग करके रखना है, क्योंकि बहुत ही बेकार दिख रहा है। तो देखो इधर बाबू जो है काम कर रहा है वही, और इधर देखो कुछ एक मतलब इसको आप लोग क्या बोलते हो पता नहीं, रैक टाइप का बोल सकते हो। ये जो है सामान को रखने के लिए ख़रीद के लाया है और इसको लगा दिया और उसमें जो है सारा सामान जो है लेके रखेंगे अच्छे से सेटिंग करके। इसमें जो है बाबू को ना बहुत सारा सामान ना वीडियो बनाते टाइम ना उनको नहीं मिलता है और बहुत ज़्यादा गुस्सा करता है तब, तो इसीलिए सोचा कि अच्छे से सेटिंग करके रखते हैं। मतलब बहुत सारे जो है छोटा छोटा बारीक बारीक फ़ोन के फोम केन वगैरह और छोटा मोटा जो बारीक बारीक सामान रहता है ना वो सब नहीं मिलता है काम के टाइम में, तो बहुत ज़्यादा गुस्सा करता है। तो इसीलिए जो है सारा सामान जो है एडजस्ट करके रख रही हूँ हम दोनों। तो ऐसे काम तो ज़्यादा वही कर रहे हैं। और इधर बहुत ज़्यादा गंदा फैला हुआ है तो मैं थोड़ा सा झाड़ू लगा रही हूँ, नहीं तो उसके ऊपर ही सामान को रख देगा। तो इसलिए जो है अच्छे से थोड़ा सा सफाई वफाई करके रूम को अच्छे से सेटिंग वगैरह कर लूँगी, तो थोड़ा दिखने दिखने में भी अच्छा दिखेगा और सामान भी ढूँढने से मिलेगा तो अच्छा हो जाएगा। तो अभी वही काम चल रहा है दोनों को। देखो मैं थोड़ा हेल्प कर रही थी, ऐसे मैं तो उतना ज़्यादा काम कर नहीं रही थी, मुझे करने नहीं दे रहा था। और थोड़ा बहुत जो भी मेरे को मेरे से हो रहा था मैं वही सब थोड़ा बहुत ला के दे रही थी उनके पास, और उन्होंने जो है ऊपर सजा के रख रहे थे। मतलब देखो खुद का जो सामान रहता है ना वीडियो बनाने का, तो उनका सामान उनको ही पता होगा, तो ऐसा टाइप का है जो बाबू को मैं दे रही हूँ वही सब सामान जो है अच्छे से रख रहा है। मतलब खुद रखेगा तो खुद को मिलेगा तो अच्छा हो जाएगा, तो वही सोच के जो है मुझे रखने नहीं दे रहा था, बस मैं उनके पास <laughs> लेके दे रही थी और वो बस अच्छे से सेटिंग कर रहा था अपने हिसाब से कौन सा सामान कहाँ पे रखना है। तो फ्रेंड्स देखो अच्छे से मैं रूम को हम दोनों ने मिलकर सेटिंग कर लिया देखो, और अभी जो है काफ़ी अच्छा दिख रहा है देखो, सेटिंग वगैरह हो गया और सामान भी काफ़ी कम दिख रहा है देखो। आज फ्रेंड्स हम लोगों का एक नया sofa आने वाला है, बाबू जो है उसी sofa को लेने के लिए गए हैं। देखो मम्मी और मैं वही वेट कर रही हूँ। देखो फ्रेंड्स दुकान जो है पहुँच गया बाबू, और वहाँ का थोड़ा सा वीडियो शूट कर लिया था। दुकान में बहुत सारा वैरायटीज़ का सामान मिलता है। और देखो इधर sofa दिख रहा है और बहुत सारा वैरायटीज़ का sofa भी दिखा है। तो बाबू को जो है ये वाला sofa काफ़ी पसंद आया था।
हम लोग का sofa भी लेके घर आ गए और मम्मी जो है दरवाज़ा खोल रहा था क्योंकि एक ही दरवाज़ा से नहीं आ रहा था अंदर sofa, क्योंकि काफ़ी बड़ा sofa है और भैया लोग जो है अंदर घुसा रहे हैं और हम लोग जो है कौन सा साइड में रखेंगे वही सोच रहे थे, क्योंकि हम लोग का जो चिट्टी भी है ना वो उल्टा साइड में था तो इसीलिए जो है अभी ऐसे ही रख रहे हैं और बाद में हम लोग एडजस्ट कर लेंगे, अच्छे से सेटिंग करके रखेंगे sofa को। देखो भैया जो है गिर रहा था ऐसे घुसते टाइम। तो ये जो sofa है ऐसे ही बस रख रहे हैं, बाद में अच्छे से रखेंगे। देखो फ्रेंड्स, तो sofa वगैरह ला मतलब अंदर लेके आ गया सब कुछ और बाबू जो है उन लोगों को पैसा पे कर रहा है, ऐसे उन लोगों का किराया भी देना था।
तो फ्रेंड्स फाइनली हम लोगों का न्यू sofa जो है अच्छे से सेटिंग हो चुका है देखो। और ये साइड में पहले रख रहे थे हम लोग sofa, तो साइड में जो है टीवी रख लिया और जस्ट ये साइड में जो है हम लोग sofa रख लिया। sofa के जस्ट सामने ही टीवी है। तो आप लोग प्लीज़ कमेंट में बताना कि हम लोग का sofa का जो डिज़ाइन है आप लोगों को कैसा लगा, तो कमेंट में बताना।
अभी जो है रात का आठ बज रहा है और रात का खाने का तैयारी चल रहा है मेरा। और आज ना कुछ मतलब सिंपल खाने का मन कर रहा था, कुछ सब्जी वगैरह नहीं खाने का इच्छा हो रहा था, तो मैं सोचा कि क्या बनाऊँ, तो सोचा कि khichdi बना लेती हूँ। ऐसे मैं रात को ना लेट में खाना वगैरह बना लेती हूँ क्योंकि हम लोगों का जल्दी खाना नहीं होता है तो लेट हो जाता है, तो ठंडा हो जाता है खाना, तो इसीलिए जो है थोड़ा सा लेट में ही बना लेते हैं। और देखो एक khichdi के लिए मैं बहुत सारा वैरायटीज़ का सब्जी वगैरह काट कर लिया, जो भी सामान हमें चाहिए, कच्चा मिर्ची, टमाटर और थोड़ा सा लहसुन और एक छोटा सा प्याज, बस यही सब चीज़ों से जो है khichdi बनेगा। और इधर देखो मसूर दाल और मूंग दाल, ये दो दाल से ही जो है khichdi बनेगा। और देखो चावल और दाल जो है एक साथ मिक्स करके मैं धो रही हूँ। तो फ्रेंड्स आज मैं बनाऊंगी कुकर में khichdi. कौन कौन कुकर में khichdi बना के खाए हो कमेंट में बताना। तो एक यहाँ पे चावल दाल जो है मैं धो लिया और अभी जो है कुकर चूल्हा पे रख दिया और दो सूखा मिर्च और तेज़पत्ता और जीरा जो है मैं तड़का में दे रही हूँ, क्योंकि एक ही साथ जो है तेल वगैरह डाल के तड़का लगा दूँगी सब कुछ फ्राई करके। तो आप लोग देखते जाओ, मैं एकदम शॉर्टकट में जो है ये khichdi जो है बनाऊँगी और काफ़ी ज़्यादा टेस्टी लगेगा फ्रेंड्स। देखो एक कटा हुआ प्याज और थोड़ा सा लहसुन जो है मैं काट के रखी थी वो फ्राई कर लिया। और इधर जो है जितना कटा हुआ सब्जी मैं रखा था वैरायटीज़ का सारा सब्जी दे रही हूँ। ऐसे मैं ज़्यादा वो थोड़ा सा सब्जी ना ज़्यादा हो गया था तो नहीं दूँगी मैं, मतलब ज़्यादा कटिंग कर लिया था khichdi के हिसाब से जो है ज़्यादा सब्जी हो रहा था तो मैं थोड़ा सा कम कर लिया। और अभी जो है थोड़ा सा मतलब सब्जी को फ्राई करने के बाद जो है कच्चा मिर्ची और टमाटर भी मैं फ्राई कर ली हूँ।
अच्छे से जो है सब्ज़ी वगैरह फ्राई कर लिया और अभी जो है मैं चावल और दाल जो है उसके अंदर डाल रही हूँ और मसाला वगैरह भी डाल दूँगी, थोड़ा सा जीरा पाउडर, धनिया पाउडर। ऐसा अभी जीरा पाउडर मैं नहीं डालूँगी, नमक और हल्दी और धनिया पाउडर बस डाल रही हूँ और लास्ट में जो है थोड़ा सा भुना हुआ जीरा पाउडर डाल देंगे। तो देखो फ्रेंड्स, इस सबको जो है मिला रही हूँ अच्छे से, थोड़ा सा ये भी फ्राई करना है। उसके बाद जो है अपने मतलब ज़रूरत के हिसाब से पानी आप लोगों को कैसा पसंद है, पतला या गाढ़ा खिचड़ी, उसी हिसाब से पानी डाल सकते हो। तो पानी मैंने डाल दिया अपने हिसाब से और कुकर का जो ढक्कन मैं लगा दिया, देखो अभी कुकर का सीटी आने का देर है फ्रेंड्स, एक या दो दो सीटी मैं लगाऊँगी और मेरा खिचड़ी जो है बन जाएगा। देखो जो मैं कच्चा सब्ज़ी ज़्यादा हो गया तो वो रख लिया, उसको जो है फ्रिज में रख रही हूँ, नहीं तो ख़राब हो जाएगा। उसी से जो है कल किसी सब्ज़ी, सुबह जो है सब्ज़ी बना लेंगे। और यहाँ पे देखो लड्डू खा रही हूँ मैं। ये लड्डू जो है ना किसी सब्सक्राइबर ने मुझे दिया था, ऐसे मुझसे कोई मिलने के लिए आया था मेरे गांव से, तो वही सब्सक्राइबर ने मेरे लिए जो है ये लड्डू बना के लाया था अपने हाथों से। तो ये जो लड्डू है काफ़ी टेस्टी लगा। और देखो कुकर का सीटी भी आ गया फ्रेंड्स। अभी मैं कुकर में दो सीटी हो गया, अभी देख लूँगी कि खिचड़ी कैसा हुआ है। तो फ्रेंड्स देख लो इधर जो है खिचड़ी बहुत ही अच्छा दिख रहा है ऊपर से। अभी थोड़ा सा हिला के देखती हूँ, वाह अच्छा सॉफ्ट मतलब गल गया है जैसे हम लोग को पसंद है। ऐसे मैं ज़्यादा गाढ़ा भी खिचड़ी पसंद नहीं करती और ज़्यादा पतला भी नहीं, तो ऐसा ही जैसा मुझे चाहिए ग्रेवी वैसा ही हुआ है। तो अभी जो है बारीक कटा हुआ मैं धनिया पत्ता डाल दूँगी, उसके बाद जो है अच्छे से मिक्स कर दूँगी धनिया पत्ता को। इस तरीके से आप लोग अब अगर घर में खिचड़ी बना के खाएंगे ना तो ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है और काफ़ी टेस्टी भी लगता है। देखो मैं एकदम सिंपल तरीके से बनाए हैं। और अभी जो है मैं थोड़ा सा भुना हुआ जीरा पाउडर डाल देंगे फ्रेंड्स ये खिचड़ी में, ताकि मेरा जो खिचड़ी है और ज़्यादा टेस्टी बन जाए। और इसके इसके ऊपर ना थोड़ा आप लोग घी भी डाल सकते हो, मैं ऐसे घी यूज़ नहीं किया, लेकिन आप लोग डाल सकते हो, अच्छा और टेस्टी अच्छा लगता है। तो फ्रेंड्स अभी जो है खिचड़ी मेरा बन के तैयार है। अभी जो खाना खाने के लिए काफ़ी लेट है, बहुत लेट में खाते हैं, इसे दस साढ़े दस बजे हम लोग खाना खाते हैं रात का। तो अभी जो है नौ बज रहा है फ्रेंड्स, तो अभी बंद कर दिया गैस को। और थोड़ा सा खिचड़ी जो है आप लोगों को मैं टेस्ट करके बताती हूँ कि कैसा टेस्ट हुआ खिचड़ी को। तो अभी थोड़ा सा मैं कटोरी में लेके खा रही हूँ। खाने के बाद जो है आप लोग को बताऊंगी। अब बहुत गर्म है फ्रेंड्स खिचड़ी। <laughs> तो देखो मैं खिचड़ी को खा रही हूँ। और फ्रेंड्स क्या ही मैं आप लोग को बताऊँ, खिचड़ी जो है काफ़ी टेस्टी हुआ। ऐसे ना बहुत दिन के बाद जो भी चीज़ें खाते हैं ना वो काफ़ी टेस्टी लगता है फ्रेंड्स। तो आप लोगों को आज का वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट में बताना।